भुवनेशवर कुमार ने 2016 और 2017 हमें APL में सबसे ज्यादा विकेट लिये थे फाइल फॉर्ट और नाए दिली इंडिन फ्रीमिय लीग IPL की पूर्ब चेंपियन संराइज यज़ हाइदरबाद SRH के उपकप्तान और तेज गेंबास भुवनेशवर कुमार ने कहा है कि उनकी टीम को फिर से खिताब पर कबजा जमाने के लिए छोटी छोटी गिलतियों में सुधार करना होगा भुवनेशवर ने एक इंटरवियू में कहा हमारा उद्देश फिर से चेंपियन बनना है लेकिन हमें पता है कि यह आसान नहीं रहने वाला है क्यूंकि अन्य बाकी टीमें भी काफी मजबूत है इसलिए पूरे टूरुनामेंट में हमें चीजों को सही ढंग से करने की जरूरत है ताकि हम दोबारा खिताब अपने नाम कर सके हाइदरबाद की टीम ने इस बार अपने दो प्रमुख खिलाडियों डेविड वन और भुवनेशवर को रिटेन किया था भुवी 2016 और 2017 में लीग में सरवाधिक विकेट लेने वाले गेनवास थे वाने टीम में नहीं है क्यूंकि बॉल्टेम पत्म विवाद के बाद आई पील गाविनंग काउंसिल ने उन्हें एपील से बाहर कर दिया है यह भी पढ़ हैं आई पील 2018 कुल्दी प्यादव ने दिया विराट को ली और महिंद्र सिंग धोनी को चैलेंज यह पूछे जाने पर की साथ अप्रेल से शुरू हो रहे लीग के ग्यारवेस संसकारण के लिए उनके पास कोई खास रणनीती है उन्होंने कहा कि अभी उनके पास कोई योजना नहीं है लेकिन मुकाबले शुरू होने से पहले कुछ अलग रणनीती तै की जाएगी 28 साल के तेज गेनबाज ने कहा इस तरह की कोई खास रणनीटी नहीं है लेकिन माच की पूर्व संथ्या पर टीम मीटिंग में ही टीम के अनुसार रणनीटी तै करते हैं मैच शुरू हुने में अभी एक सप्ताव का समय बचा हुआ है और उससे पहले ही हम कुछ नया करने जा रहे हैं गेनबाज जी विभाग में हायतरपाद के पास भूवनेश्वर के अलावा और कोई दूसरा अनुभवी गेनबाज नहीं है जो उनका साथ दे सके ऐसे में टीम के प्रदर्शन पर इसका असर पढ़ सकता है लेकिन उत्तरप्रदेश के गेनबाज का मानना है कि वे ऐसा नहीं सोचते हैं भूवनेश्वर ने कहा गेनबाजी विभाग में हमारे पास राशित खान और सिद्वार्थ कॉल हैं जिन्होंने पिछले संसकरण में काफी अच्छे प्रदर्शन किये थे इसके अलावा और भी कई नए युवा चेहरे हैं इसलिए हमारे पास एक संतुलिद गैनबाजी आकरमन है मुझे नहीं लगता है कि अनुभव की कमी का आसर टीम के प्रदर्शन पर पढ़ने वाला है उन्होंने कहा अनुभव का मतलब यह नहीं कि आपके पास अंतराश्ट्रिय क्रिकिट का अनुभव नहीं है टीम में कई ऐसे खिलाडी हैं जो चार या पांच IPL खेल चुके हैं इसलिए अनुभव से ज्यादा खिताब जीतना एहम है विडियो IPL ने लमी में सबसे महेंगे बिके बेन स्टोक्स स्वेंग मास्टर भुवन इश्वर का मानना है कि इंडियन प्रीमिय लीग भारत को कई तेज गेंबाज दे सकती है उन्होंने कहा कि 1990 के दशक में टीम में केवल एक या दो तेज गेंबाज हुआ करते थे लेकिन मौजूदा समय में भारत के पास उमेश यादव, मोहमत शमी और जस्प्रीट भुमाह के रूप में कई तेज गेंबाज है उन्होंने कहा इसका सही कारण जानना मुश्किल है लेकिन यदि हमारे घरेलू टूर्नामेंट देखे तो यह बहुत अच्छा है IPL पिछले 10 वर्षों से चला आ रहा है यहां कई अच्छे कोच भी हैं, इसका श्रे IPL को ही जाता है हाँ यह प्रारूप छोटा है, लेकिन मुश्किल समय में भी आपको अपने अनुभव और आत्म विश्वास के साथ प्रदर्शन करना है इस खबर को NDTV टीम ने संपादित नहीं किया है, कि यह सिंडिकेट फीट से सीधे प्रकाशत की गई है हिंदी न्यूस से जुड़े अन्य अप्टेक लगातार हासल करने के लिए हमें फेस्बुक और गूगल प्लास पर जॉइन करें, ट्विटर पर फॉलो करें